Seth MR Jaipuria school Mahmudabad, nursery से कक्षा 12 तक। सत्र 2023-24 के लिए प्रवेश प्रारंभ। सुनहरे एवं प्रतियोगी भविष्य की ओर बढ़ते कदम, सपनों को साकार करने का संकल्प। 31 जुलाई 2023 तक एडमिशन शुल्क पूर्णतया माफ।
eye india पर sitapur की मिश्रिख कोतवाली इलाके इस वक्त बड़ी खबर सामने आ रही है। कोतवाली इलाके के शहादत नगर गांव में जेठ ने अपनी बहू की गोली मारकर निर्मम हत्या कर दी। दिनदहाड़े हुई इस घटना के बाद पूरे गांव में सनसनी फैल गई है और दहशत का माहौल है। पूरी जानकारी के लिए मौके पर मौजूद है eye india के मिश्रिख संवाददाता आलोक वर्मा। तो आलोक जी, बताइए कि जेठ ने अपनी बहू की हत्या क्यों की? क्या कोई पारिवारिक विवाद था या कोई अन्य कारण निकल के सामने आ रहा है?
जी प्रियांशु जी, आपको बता दें कि जेठ ने छोटे भाई की बहू को गोली मारी है और मौके पर ही उसकी मौत हो गई है। गोली उसके गले में लगी है। सूचना पर जैसे ही पुलिस को सूचना मिली, पुलिस मौके पर पहुंची है और छानबीन में जुट गई है। आपको बता दें कि कोतवाली क्षेत्र के ग्राम शहादत नगर में लगभग 6 बजे गोलियों के फायर से जावेद बेग पुत्र नजीर बेग 35 वर्ष ने अपने ही छोटे भाई की परवेज की पत्नी हिना 32 वर्ष लगभग को गोली मारकर फरार हो गया है। मौके पर ही उसकी मौत हो गई है। सूचना मिलते ही सीओ सुशील कुमार यादव, कोतवाल जितेंद्र ओझा और नैमिष कोतवाली दिग्विजय पांडे पुलिस बल के साथ मौके पर पहुंच गए हैं और पुलिस छानबीन में जुटी हुई है। और ये भी बताया जा रहा है कि मुलजिम फरार है। जैसा कि जो जानकारी सूत्रों से मिल रही है कि ये आपसी बंटवारे को लेकर कुछ विवाद हुआ है और उसी में उसने जो है गोली मारी है। और एक चीज निकल के आई है कि 2011 में इसने अपने पिता नजीर बेग और चाचा जहीर बेग और चाची नूर जहां की भी हत्या कर चुका है, जिसमें इसको 3 वर्ष लगभग पहले ये छूट कराया है जेल से और आज ये घटना को अंजाम दिया है।
जी आलोक जी, जानकारी चाहेंगे कि जिस असलहे से गोली मारी है, क्या अवैध असलहा था कि लाइसेंसी था, और क्या कोई विवाद भी हुआ था इस घटना से कुछ देर पहले या आज या कल में कोई विवाद भी हुआ था?
जैसी जानकारी मिली है कि अवैध असलहा था और उसी से फायरिंग की गई है। और जो विवाद की बात आई है तो यहाँ तक की है, जो उसके भाई से बात हुई, छोटे भाई से परवेज से, उसने ही बताया कि पारिवारिक जो बंटवारे को लेकर कुछ विवाद था, उसी को लेकर विवाद कर रहा था।
आलोक जी, एक जानकारी और चाहेंगे, क्या इससे पहले भी जो है कोई धमकी वगैरह दी थी परवेज और उसकी पत्नी हिना को, जो जावेद मिर्जा है, कोई इससे पहले धमकी भी को क्या दी थी कब मारने की?
इस प्रकार की तो कोई अभी ऐसी कोई जानकारी उनके छोटे भाई ने या परिवार ने नहीं दी है। और ये जानकारी मिली है सूत्रों से कि कुछ बंटवारे को लेकर विवाद चल रहा था और जिसको लेकर कल उसने कुछ विवाद किया और आज जो है अचानक उसी बंटवारे को लेकर विवाद में गोली की फायरिंग की और उसमें जो है इस घटना को अंजाम दिया है।
अभी तक कोई तहरीर पुलिस को दी गई है मृतका के पति के द्वारा और किसको उसमें किसे नामजद किया गया है?
आपको बता दें कि अभी मुश्किल से 30 मिनट पहले या आधे सवा घंटे का लगभग ये घटना बताई जा रही है। लगभग जो घटना जो बताई गई लगभग 6 बजे की बताई जा रही है। और जैसा तहरीर के बारे में हमने पूछा है तो उन्होंने कहा तहरीर दी जा रही है। बाकी जो सीओ सुशील कुमार यादव हैं वो पूछताछ कर रहे हैं। बाकी जितेंद्र ओझा भी कोतवाल और जो दिग्विजय पांडे हैं, भारी पुलिस बल वहां पर मौके पर मौजूद है जो पूछताछ में लगा हुआ है।
जी बिल्कुल। तो ये sitapur की मिश्रिख कोतवाली इलाके का गांव है शहादत नगर, जहां पे जेठ जावेद मिर्जा पुत्र स्वर्गीय नजीर बेग, इसने अपने छोटे भाई परवेज की पत्नी हिना की गोली मारकर हत्या कर दी। और जैसा कि पता चला है कि पहले एक गोली मारी तो उसके हाथ में लगी और उसके बाद गले में सटाकर गोली मारी, जिससे उसकी मौत हो गई हिना की। और ये 32 वर्ष की थी और मौके से फरार हो गया। बताया जाता है कि जो ये असलहा था वो अवैध असलहा था और 2011 में ये आपराधिक किस्म का जावेद मिर्जा व्यक्ति है। 2011 में इसने अपने पिता, चाचा और चाची की भी हत्या कर दी थी और 3 साल जेल में भी रहा था। तो आपराधिक किस्म का व्यक्ति था और आए दिन धमकियां भी देता था जमीन के बंटवारे को लेके। और कल एक विवाद भी हुआ था छोटा जी
प्रियांशु जी बता दें कि जो 3 साल की बात है, 3 वर्ष पहले ये छूट कराया था, क्योंकि कितने वर्ष की सजा हुई इसकी जानकारी पुख्ता नहीं हो पाई, लेकिन जो जानकारी मिली कि 3 वर्ष पहले ये इसी चाचा, पिता और चाची के हत्याकांड में 3 साल पहले ये छूट कराया था और ये जो है आज इस घटना को अंजाम फिर दिया।
जी जी बिल्कुल, 3 वर्ष पहले छूट कर आया था पिता, चाचा और चाची की हत्या के मामले में, और आज अपने सगे छोटे भाई की पत्नी हिना की निर्मम तरीके से हत्या कर दी गोली मारकर और मौके से फरार हो गया। और जो हिना है मृतका, उसके जो पति है परवेज, वो पुलिस को तहरीर दे रहा है। पुलिस भी छानबीन में जुटी हुई है और मौके जिस असलहे से गोली मारी गई थी उसकी भी तलाश की जा रही है। फिलहाल इस घटना से पूरे इलाके में सनसनी मची हुई है और गांव में दहशत का माहौल है। मौके पर सीओ मिश्रिख सुशील कुमार यादव, प्रभारी निरीक्षक कोतवाली मिश्रिख जितेंद्र ओझा, नैमिषारण्य कोतवाली प्रभारी दिग्विजय पांडे और भारी पुलिस बल तैनात है।
आलोक जी, इस मामले पर बराबर नजर गड़ाए रखिएगा, जैसे ही कोई update होती है हम दर्शकों तक जरूर पहुंचाएंगे। और इस मामले में आपको बता दें कि जो मृतका हिना है उसके पति परवेज ने क्या जानकारी दी, आइए आपको सुनाते हैं।
क्या नाम है आपका?
परवेज।
आज जो घटना हुई है क्या मामला था?
मामला ये रहा है, मतलब जो हमारी अम्मा का हिस्सा है, तो यो हमारे बड़े भाई जावेद मिर्जा हैं, तो अम्मा का हिस्सा अपने नाम मतलब करा लेन, खेत और घर सब करवा लेन अपने नाम।
हम्म हम्म हम्म
तो यह मतलब बात हो ही रहा है, कल कहियो 2-3 दिन से हो रहा है कि ये अपने नाम काहे करा लिए हो, का हम हमारा कोई हक ही ना है। तो कह रहा हम तुमको मार देबा और तुम्हारा हिस्सा ले लेबा, तब देखिए तुमका कौन बची है।
हम्म। कौन कौन मरा है?
ये हमारी औरत मरी हिना।
क्या नाम है उसका?
हिना।
हिना। किसने मारा है?
जावेद मिर्जा ने।
पिता का नाम?
पिता का नाम नजीर बेग।
नजीर बेग।
जी। भाई हैं।
आपके कौन भाई हैं आपके?
हाँ, हमारे सगे भाई हैं।
अच्छा, इससे पहले भी विवाद हुआ है आपका?
इससे पहले मतलब ना विवाद हुआ है, बस यह बातन पर मतलब लड़ाई हुई जा रहा जब तब।
अच्छा, सुना है फायरिंग वगैरह भी हुई।
हाँ, फायरिंग हुई, मतलब दो फायरिंग करीन है, पहले हाथ पर लगे हैं तब भागे हैं, तब मतलब गर्दन पर फिर लात धर के मार देने, फिर
हम्म हम्म कहाँ पे गोली लगी है?
गर्दन पर लगे हैं।
तो क्या तहरीर वगैरह कुछ दी है आपने कुछ?
हाँ, सब लिखवा दिए उन्होंने, जो जो पूछे ना नंबर और उनका पता कहाँ ससुराल है। ये
कौन कौन मौके पर आया है प्रशासन का?
प्रशासन में सब पुलिस वाले हैं।
अच्छा अच्छा, तो क्या नाम है आपका?
हमरा परवेज।
ठीक।
Agarwal Public Inter College, Vijay Lakshmi Nagar, Sitapur creates history again. Our intermediate topper, Venkatesh Maurya, got first rank in city and ninth rank in district. Our high school topper, Isra Azmi, got third rank in city. Our three students, Ankit Kumar Vishwakarma, Himanshu Mishra and Vikas Anand Gautam, got selected in central government job. Admission open for session 2023-2024. Our other institution is Shivam Agarwal Memorial Degree College, BA, BCom, DLED, CCC and O level. So hurry up.
खबर आपकी, नजर हमारी, देखते रहिए eye India.